हेलो गाइस स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल दून टेस्ट में आज की रेस्पी होने वाली है यह दो टैप की में रेस्पी बताऊंगी ब्रैड से बच्चों की लंच बॉक्स के लिए तो हम लोग आज ना दो टैप की रेस्पी है जो की बहुत ही इजी मैथर स आज शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने एक बोल में दो तेन उंडच लिए है आम तीन अंडच ले लेगे ताकि इस तीन उंडच की रेस्पी बनाएंगे अब तीन उंडच लेने के बाद में इसमें थोडा सा नमक करना है और इस सब तीनों चीजों को अच्छे है आपको तो अब आपको इसे अच्छी तरीके से खोब फेटना है और ताकि सारा इसका नमक और मिर्च और काली मिर्च अच्छे से फिट जाए तो जब यह अच्छे से फिट जाएगी तब फिर हमें अपना अलग से ब्रैड के दो पीस करने हैं तो मुझे यह चोटी ब्रैड मिली अब आपको इसके दो पीस करने है तो दो पीस करके आप इसको अलग-अलग कर लीजेगा अब इस एक पैन में मैंने थोड़ा सा इसमें देशी घी एड किया है आप इसमें बटर भी एड कर सकती है तो अब इसमें बटर डालने के बाद में यह घीर आलने के बाद में फिर म आपको इसमें ब्रैड की पीसों को रखना है अब इसको दोनों पीसों को जब आप इसमें आमलेट की उपर अच्छे से रख देंगे तो फिर इसको आपको अच्छे से धीमे से इसे तवे में ही आपको पलटना है तो आप इसको धीरे से इसको पलट दीजेगा ताकि ये ओमलेट तूटने ना पाए अगर ये तूट जाएगा तो थोड़ा सा खराब हो जाएगा तो अब इसको अच्छे से फिर मीडियम ख्लेम कर दीजेगा और ये जो ओमलेट है इसको ब्रैडों के ऊपर आप धीरे-धीरे करके इसको फोल्ड कर दीजेगा तो ये ब्रैडों के पीस में आपको फोल्ड करना है अब फोल्ड करने के बाद में फिर अब आपको दोनों ब्रैडों के पीस में अपना इसमें sauce लगाना है तो एक bread के slice में आप अच्छे से tomato sauce अच्छे से फैला के लगा दीजेगा ये बच्चों को बहुती पसंद होता है तो अब और दूसरी तरब से एक आप इसमें मैजरोला cheese की जो slice होती है उसको दूसरी bread के पीस में रख दीजेगा अब दोनों bread के पीसों को अच्छे से fold कर दीजेगा अब fold करने के बाद में इसको एकदम धीमी flame में आपको हलका सा cook करना है तो अब मैंने ये flame धीमी कर दी है और अब इसमें आपको चारो तरब से थोड़ा सा इसमें butter या घी इसमें add कर दीजेगा ताकि अंदर से अच्छे से ये सिख जाए तो ये आपका cheese एक sandwich बनके तयार हो गया है ये बच्छों को बहुती जादा ये dish पसंद आएगी तो इनको आप लोग ज़रूर breakfast में दीजेगा या lunch box में दीजेगा ये बहुती जल्दी बनकर तयार होता है अब चलिए अब हम लोग दूसरी recipe शुरू करते हैं तो उसी अंडे के घ न suspense नlaim में पती छोप कीवि डाली है और थोड़ा सा मेसरोला cheese भी इसमेंontin कर दिया है और मैजरोला चीज एड करने के बाद में इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर ली जब आप अपको अच्छे अच्छे से लगा देना है और फिर कम कूक मेडियम फ्लेब आपको फैलाना है तो फैलाने के बाद में फिर इसको आपको पलट देना है अब पलटने के बाद में जो चीज है दीमे धीमे मीडियम फ्लेम में अच्छे से मेलट हो Lorne और ब्रेड में अच्छे से मेल्ट हो जाएगी अब जब अच्छे से कुक हो जाएगी तो यह समझे आपका यह चीजी ब्रेड टोस्ट बनकर रेडी हो चुका है यह बहुत ही सिंपल रेस्पी है और बहुत ही टेस्टी रेस्पी है यह रेस्पी भी आपकी बच्चों को लो जरू खिला येगा